Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और आज हम समझेंगे कक्षा ट्वेल्थ का हिंदी विशिष्ट का जो पेपर है, जो कि नए ब्लूप्रिंट के अनुसार बना है। तो चलिए इसको समझते हैं, जो तीन खंड में बटा हुआ है। तो सबसे पहले खंड आ, सरस्वती पत्रिका के संपादक हैं, तो इसका आंसर आ जाएगा महावीर प्रसाद द्विवेदी। ठीक है, अगला प्रश्न है, आने वाली विपत्ति से विपत्ति या दुख से उत्पन्न होता है, तो क्या होगा? भय उत्पन्न होगा। ठीक है, अब ये इधर है बाकी के। आ, तो इसमें है कि बाबा जगरानी की उदारता, इसमें आंसर आ जाएगा उदारता। अगला है पूर्ण ब्रह्म पुरुषोत्तम है, तो भगवान श्री राम है। ठीक है, उत्तराखंड का धार्मिक स्थल है, तो क्या आ जाएगा इसमें? बद्रीनाथ आ जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड की यात्रा का वर्णन कर रहे हैं, तो सेठ गोविंदास कर रहे हैं। अलकनंदा ने अलकनंदा के किनारे बसा है, तो अलकनंदा किनारे कौन बसा है? देवप्रयाग। ठीक है, देवप्रयाग आ जाएगा। रचना के आधार पर वाक्य के प्रकार हैं, तो तीन प्रकार होते हैं, सरल, संयुक्त, मिश्र। ठीक है, अगला है वंदना कविता में रस है, तो इसमें आ जाएगा शांत रस। कौन सा रस आ जाएगा? देखिए यहाँ ये मार्क काम नहीं करेगा, पर मैं इसमें बताता हूँ, इसमें शांत वंदना में कौन सा रस आएगा? शांत रस आएगा। थोड़ा सा मैं इसको ऊपर बढ़ा देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। ये इसमें आ जाएगा शांत रस। ठीक है, जिसका अंत ना हो उसको हम कहेंगे अनंत। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं खंड बा के लिए। खंड बा में आप देख सकते हैं यहाँ पर दिए हुए हैं ऑब्जेक्टिव। थोड़ा सा मैं इसको नीचे करता हूँ। आधुनिक हिंदी पद्य साहित्य में भारतेंदु युग है, तो इसका आंसर आ जाएगा नवजागरण का युग। हम्म, नवजागरण का युग। अगला है जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित महाकाव्य है, तो कौन सा है? कामायनी है। ठीक है, काड़त गुहत नहावावत ओछत नागिनी सी भुई लोटी में पंक्ति में अलंकार है, तो सी मतलब कि तुलना करना, तो इसमें आ जाएगा उपमा अलंकार। हम्म, वात्सल्य रस के सम्राट कवि हैं, तो कौन है? सूरदास है, तो इसमें आ जाएगा सूरदास आ जाएगा। सूरदास की रचना है, तो इसमें से जो सूरदास की रचना है साहित्य लहरी, तो इसका आंसर आ जाएगा साहित्य लहरी। अब आगे बढ़ते हैं, ये देखिए गजोधर बाबू की पुत्री का नाम था, तो बसंती था। ठीक है, अगला है वापसी पाठ की विधा है, मतलब वापसी किस प्रकार जो पाठ लिखा हो किस प्रकार की विधा है, तो वो कहानी है। ठीक है, गजोधर बाबू के लिए मधुर संगीत था, रेल की पटरियों का संगीत जो आवाज़ आती थी बहुत मधुर लगता था उन्हें। गोरा के बछड़े का नाम था, तो इसका नाम था लालमणि। ठीक है, गोरा पाठ है, तो गोरा पाठ क्या है? रेखा चित्र है। ठीक है, तो इसका आंसर आ जाएगा रेखा चित्र। अब आगे बढ़ते हैं हम फिर से।
ये देखिए आप, ये विश्वनाथ की पत्नी का नाम है, तो इसका आंसर आ जाएगा रेवती। नए मेहमान पाठ लेखक है, तो इसमें आ जाएगा उदय शंकर भट्ट। जिसके आने की तिथि अज्ञात हो उसके लिए हम क्या कहेंगे? अतिथि कहेंगे। हम्म अतिथि जिसकी कोई तिथि ना हो। घनानंद के अनुसार प्रेम का मार्ग है, इसका आंसर आ जाएगा सीधा व सरल। ठीक है, चातक पक्षी कौन से नक्षत्र का जल ग्रहण करता है? तो स्वाति नक्षत्र का जल ग्रहण करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। छप्पय छंद मिलकर बनता है दोहा और रोला, तो इसमें ऑप्शन आ जाएगा पहले वाला ऑप्शन देखिए आप, रोहा रोला और दोहा। ठीक है, तो ये आपको लिखना है इसमें दोहा और रोला। कविता छंद के प्रत्येक चरण में वर्ण होते हैं, तो इकतीस होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इधर देखिए आप, कानपुर से प्रकाशित होने वाले साप्ताहिक पत्र का नाम है, तो इसमें आंसर आ जाएगा प्रताप। भगवती चरण वर्मा के मानस गुरु थे, तो इसका आंसर आ जाएगा गणेश शंकर विद्यार्थी। ठीक है, अगला है कर्मवीर सुंदरलाल का भाषण हो रहा था, तो कहाँ हो रहा था? कानपुर में हो रहा था। ठीक है, तो ये हमने आपके सारे ऑब्जेक्टिव्स इसमें लगवा दिए हैं। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.